गाजीपुर में आकाशीय बिजली की चपेट में आने से तीन मासूम की हुई मौत, एक झुलसा, गांव में मचा कोहराम। मुकेश तेरह वर्ष, सरोज पंद्रह वर्ष और अभिषेक बारह वर्ष की हुई मौत। चार मासूम एक साथ नदी के किनारे पशु चराने गए थे। भुड़कुड़ा थाना इलाके के मस्तीपुर गांव में हुआ हादसा। गाजीपुर के भुड़कुड़ा थाना इलाके के मस्तीपुर गांव में आज दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। गांव के पास नदी के किनारे पशु चराने गए चार मासूम आकाशीय बिजली की चपेट में आ गए, जिसमें से तीन की मौके पर झुलसने से मौत हो गई है, जबकि एक मासूम बुरी तरह से झुलस गया है। इस हृदयविदारक घटना से पूरे गांव में कोहराम मचा हुआ है। दरअसल देर शाम को बादलों में गड़गड़ाहट के साथ आकाशीय बिजली चमक रही थी। वहीं मगई नदी के पास पशु चराने गए बच्चों ने बारिश से बचने के लिए पेड़ के पास छुपने का प्रयास किया। इसी दौरान अचानक आकाशीय बिजली की चमक की चपेट में आ गए, जिसकी वजह से सभी बच्चे अचेत होकर गिर पड़े। वहीं पास में धान की रोपाई कर रही महिला सभी बच्चों को अचेत होते देख शोर मचाते हुए बच्चों के पास पहुंची तो सभी अचेत अवस्था में मिले। वहीं महिला की शोर सुनकर परिजनों के अलावा आसपास के लोग भी मौके पर पहुंच गए। ग्रामीणों ने 108 एम्बुलेंस की मदद से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जखनिया लाया गया, जहां डॉक्टरों ने तीन को मृत घोषित कर दिया। मरने वाले तीनों बच्चों में मुकेश पुत्र सुरेंद्र सरोज तेरह वर्ष, सागर सरोज पुत्र शीतला प्रसाद पंद्रह वर्ष, अभिषेक पुत्र मोती बारह वर्ष, सभी मस्तीपुर गांव के निवासी है। वहीं एक बच्चा आशीष पुत्र जितेंद्र गंभीर रूप से झुलसा हुआ है, जिसका इलाज चल रहा है।